Hey guys, welcome back to the another video. I hope you guys are doing absolutely fine. So guys, आज मैं बात करने वाला हूँ SKJ law college जो कि मुजफ्फरपुर में है, उसके बारे में बात करूँगा कि उसका जो entrance डेट या कहूँ कि मेरिट बेस पे जो एडमिशन हो रहा है उसके बारे में बात करूंगा। और क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो पटना लॉ कॉलेज में अपना एडमिशन करवाना चाहते हैं, लेकिन उसकी बीसीआई अप्रूवल नहीं मिली है, उसके कारण यहाँ पे entrance डेट अभी तक उसका कुछ भी नहीं आया है, अप्रूवल नहीं मिला है। तो इसके लिए मैं अल्टरनेट आपके लिए एक ऑप्शन लाया हूं कि अगर आप डेडिकेटेड हैं कि आपको लॉ करना है तो SKJ law college Muzaffarpur से आप कर सकते हैं। तो आइए थोड़ा बहुत उसके बारे में बात करते हैं। और उससे पहले अगर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लें और लाइक करके ही जाना। तो बात करते हैं हम लोग यहाँ पे, जैसे आप लोग देख रहे हैं ये कल का न्यूज़पेपर है, एलएलबी में दाखिले के लिए 28 तक आवेदन। तो एलएलबी में दाखिले के लिए कहाँ पे आपको SKJ law college में, यहाँ पे आप देख सकते हैं SKJ law college में नामांकन के लिए छात्र छात्राएं अब 28 अगस्त तक आवेदन कर सकेंगे। कॉलेज ने आवेदन तिथि बढ़ा दी है। इस वर्ष बिना परीक्षा के ही नामांकन होगा। तो जैसा कि आप लोग पढ़ रहे हैं कि यहाँ पे बिना परीक्षा के ही नामांकन होगा। स्नातक के अंक, ऑनलाइन इंटरव्यू और काउंसलिंग के आधार पर मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं कि ऑनलाइन इंटरव्यू होगा, काउंसलिंग के आधार पे होगा और यहाँ पे आपकी मेरिट लिस्ट या मेरिट जो भी होगा वो यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। यहाँ के जो प्रिंसिपल हैं डॉक्टर के के एन तिवारी ने कहा है, कोरोना संकट को देखते हुए परीक्षा आयोजन संभव नहीं है। ऑनलाइन इंटरव्यू और काउंसलिंग 29 अगस्त तक अगस्त से होगी। मतलब that means कि आपका 28 अगस्त तक फॉर्म भरा जाएगा और 29 अगस्त से ही आपका ये सब जो प्रोसेस है वो चालू हो जाएगा। मेरिट लिस्ट जो है आपका यहाँ पे देखिए, मेरिट लिस्ट 1 सितंबर को जारी होगी और नामांकन 2 सितंबर से शुरू होगा। तो गाइस ये मैं बता रहा हूँ बता रहा हूँ आपको कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही आपके लिए एक अच्छा मौका है। अगर आप डेडिकेटेड हैं, आपको लॉ करना है, 3 इयर्स लॉ करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। और मैं बता दूं कि यहाँ पे entrance भी नहीं हो रहा है कि जैसे कि आप लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं कि बताया जा रहा है कि कोरोना को देखते हुए यहाँ पे आपका ऑनलाइन इंटरव्यू प्लस आपका काउंसलिंग होगा। उसके बाद 2 सितंबर से आपके जो प्रोसेस वगैरह ये सब हैं तो आप यहाँ पे चालू हो सकता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट बीच में मैंने एक वीडियो बनाया था best LLB college in Patna, तो उसमें मैंने SKJ law college के बारे में भी बात किया था। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि बहुत सारे दोस्तों ने रिक्वेस्ट किया था कि इस पर वीडियो बनाने के लिए। That means मैं यहाँ पे आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ कि जो भी फ्रेंड्स हैं, जो भी स्टूडेंट हैं यहाँ पे अपना एडमिशन करवाना चाहते हैं, लॉ में एडमिशन करवाना चाहते हैं, लॉ अपना कंप्लीट करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपका SKJ law college का वेबसाइट में आपको दिखा यहाँ से आपको ये सब जो अप्लाई करना है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं SKJ law college आप जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा। ये देखिए यहाँ जो है ये ऑफिशियल वेबसाइट है इनकी। यहाँ पे बहुत सी चीज़ें हैं यहाँ पे देख रहे हैं। यहाँ पे अगर सब यहाँ पे देखिए नोटिस बोर्ड ये, ये रहा ऑनलाइन एडमिशन फॉर, एक मिनट वो चला गया। यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन एडमिशन फॉर एलएलबी। तो यहाँ पे आकर आप अपना जो है आ, मतलब जो भी आ, अपना फॉर्म वगैरह ये सब यहाँ पे आके आप लोग भर सकते हैं। एक मिनट आ, ये आ रहा है, देखिए apply online for LLB session 2020 has extended to 28 August। लेकिन यहाँ पे apply online for LLB session 20 से 21 तक यहाँ पे अगर जाएंगे तो यहाँ से अगर click here for apply online यहाँ पे जाएंगे आप लोग तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ें, आपका email ID, phone number, photo होना चाहिए तो कितना साइज का होना चाहिए, सिग्नेचर कितना साइज का, तो यहाँ पे सारी डिटेल्स आप लोग देख सकते हैं। और साथ ही देख सकते हैं कि इसका लास्ट डेट है 28 अगस्त, तो जल्द से जल्द अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं फॉर्म भर दें। और यहाँ से click here for register an account and apply online for LLB, तो यहाँ से आप लोग अपना नाम, number, email ID, password confirm, यहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन वगैरह करके आप अपना फॉर्म यहाँ से फिल कर सकते हैं, भर सकते हैं। और मैं बता दूं कि जहाँ तक मुझे जानकारी है ये आ, आपका मुजफ्फरपुर में है SKJ law college. और ये बहुत ही बड़ा अपडेट आ रहा था, मैं सोचा कि आप लोगों के साथ ये मैं शेयर कर दूं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि affiliated under B B R Ambedkar Bihar university, sorry B B R Ambedkar है, हाँ B R Ambedkar, of course of course B R Ambedkar Bihar university Muzaffarpur से है। तो यहाँ पे आपको एफिलिएशन और एफिलिएटेड भी है, यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और नैक की टीम, नैक से यहाँ पे बी प्लस आपका जो है वो ग्रेड मिला है। तो यहाँ पे आपको लॉ की डिग्री मतलब पढ़ना चाहते हैं तो लॉ की डिग्री में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, लॉ यहाँ से कर सकते हैं। इंटरेस्टेड हैं तो आप ज़रूर फॉर्म भर दें। यहाँ भी भर सकते हैं तो भर लें, पटना लॉ कॉलेज का वेट कर सकते हैं तो वेट कर लें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो बोल रहे हैं कि इसका होगा कि नहीं होगा। होने जहाँ तक पटना लॉ कॉलेज की बात है तो फिर वही सब बातें आ जाती हैं कि जब तक अप्रूवल नहीं मिलेगा तब तक आपका इंटरेस्ट की कोई खबर नहीं आ सकती है। लेकिन अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। और तब तक के लिए आप लोग से मैं लेता हूँ विदा और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। चैनल जरूर SUBSCRIBE करके जाना, लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर देना। और तब तक मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.